हुआ है मैं डॉक्टर रजने स्रीवास्ता चितिक साधिकारी पढ़रोना कुसी नहीं है मेरा लाइब आने का सिर्फ एखी उदेश है कि जो हमारी भारत सरकार और कोवी शेल्ड वैक्सिन लगाया जा रहा है जिसके प्रती जो लोगों के अंदर नाकरात्मक और जुमर्स है बिल्कुल गरूत है भारत सरकार बढ़ा दिया गया कोवी शेल्ड वैक्सिन बिल्कुल सेफ और सुरच्षित है और इसलिए इसको पाने ही डॉक्टर्स श्टाप नौस और हास्पीटर के इस्टाप के उपर ही लग रहा है तो आप इसमें बिल्कुल घबडाने के लिए ब करोना वैक्सिन को कैसे लगेगा तो कोवीशिल वैक्सिन भारत सरकार दौरा तू डोज में लगाया जा रहा है जो कि फर्स्ट डोज आज लगेगा तो 28 देज के बाद फिर से बूसरा दोज लगेगा बट यह है कि इसका जो इम्मुनिटी सिस्टम यानि आप सभी में कोई तो फर्स्ट डोज के पार से 6 सब्ता के बाद आपको इम्मुनिटी डवलोग होगी और एंटी वाडी आपके सरीम में बनेगी जिससे आपको करोना के इंफेक्शन से लड़ सकते हैं तो यह चीज एक इंपॉर्ट दूसरी रूमर्स भी आ रहे है कि क्या वैक्सिन एक बार लग जाने के बाद दुसरी लाइव टाम के लिए हो सकता है तो इसमें जैन्द बाद ही है कि लाइट जो हमारी पास आ रहे हैं अगर वाप क्या क्या हमको साइड इफेक्ट है जंदुली वैक्सीन लगने के कुछ खास साइड इफेक्ट नहीं है इसमें फीवल और बॉड़ी एज आ जा रहे हैं लेकिन उसके लिए आपको घबडाने के बेल्कुल नहीं ज़र होता है आप एक सिंपल पारशी टावल का टैबिट ले सकते ह जिससे आपको प्रब्लम दूर सकते हैं तिसरा कोश्चन जो सबसे जादे हमारे पास आए हैं जो हमारे फ्रेंड्स में पूछे हुए हैं अगिन कुमात और जजे सिंद राजपूर्ट हैं और भी कई फ्रेंड्स हैं जिनके जो हमको कोश्चन भी दी आए कि क्या कोवी सब्सक्राइब लग गए तो लाइफ टाइम के लिए नहीं क्योंकि जिस तरह से पैंडमिक सिच्वेशन हैं एक बार वैक्सिन लगने के एक से दो साल तक आपके अंदर इम्मूटिक बनी रहे तो पैंडमिक सिच्वेशन एक से दो साल किने क्या होता है यह फिर से देखा इसके एक्सक्रिमेंट चलना है तीसरा चीजी है कि हमको जादी से जादी वैक्सिन लगवाने की जरूरत है सरकार कलच जुलाई 2021 तक 30 करोन लोगों तक कोई वैक्सिन पहुंचाने का है तो क्योंकि बहुत ही बड़ा पैंडमिक इश्यू है और करोना का इस सबसे बड़ा दूबच की दूरी और बार स्थेजा दूरी अभी भी अब इसको लेके चलें जिस्ते हम स्वास्त्रा है और दूसरे को भी स्वाच्छित्रा करें